हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन पर यहाँ पे अगर आप लोग जो आप वाटसप के अप्लिकेशन लगाना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे कैसे लगाएंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो guys यहाँ पे whatsapp में password लगाने के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले setting को open करना है और उसके बाद यहाँ पे आप लोग जो है application वाले option पे आईए और उसके बाद यहाँ पे आपको app log पे click करना है और उसके बाद आपको इस तरीगे से दिखाई देगा तो दोस्तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है आपको यहाँ पे whatsapp को सर्च कर लेना है whatsapp को आप लोग सर्च करेंगे तो यहाँ पे आएगा whatsapp तो आप लोग इसको enable कर लिजिए जैसे कि आप लोग इसको इनेबल करेंगे तो दोस्तो आप जैसे इसको इनेबल करेंगे तो आपके फोन में WhatsApp पर जो है लॉक लग चुका है अब जब भी आप लोग यहाँ पे WhatsApp एप्लिकेशन को open करेंगी तो दोस्तों आपको यहाँ पे password पुछेगा तभी आप लोग यहाँ पे WhatsApp को open कर पाएंगे अब दोस्तों जो आपका password वही रहेगा जो password आप लोग यहाँ पे अपने phone में जो है इसकीन को on करते टाइम जो password यहाँ पे आप लोग डालते हैं वही आपका password रहेगा वैसे तो आप लोग यहाँ पे जो WhatsApp का जो password रहेगा उसको आप लोग यहाँ पे change भी कर सकते हैं तो आपको change करने के लिए आपको सबसे पहले setting को open करना है उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो है change password type का option आता है यहाँ पे क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पे आप लोग pattern password पे जाए और यहाँ पे जो भी पासवर्ड आप लोग नया create करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे create कर लीजिए तो गाई जहाँ पर आप लोग इस तरीके से जो है इस प्रॉब्लम को ठेक कर सकते हैं तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए